नमस्कार स्वागत है आपका फिल्मी बीट में आपके साथ मैं हूं दिपिका नयाल बॉल्यूड एक्ट्रेस सोनम कपूर शादी के बाद कांस फिल्म फेस्टिवल में चली कांस फिल्म फेस्टिवल से लोटी तो वीरे दी वैडिंग के प्रमोशन में बीजी हो गई कांस के बढ़ते प्रेशर के वज़ह से सोनम और आनंद हनीमून पर भी नहीं जा पाए हालाकि कांस के बोश चली दभी सोनम शादी के बाद आनंद आहुजा के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की पूरी कोशिश कर रही है सोनम कपूर अपने पती को रिसीब करने खुद एरपोर्ट पहुँची जिसकी फोटो शोशल मीडिया पर वायरल हो गई दरसल आनंद आहुजा दिल्ली गए थे जिसके बाद वो वापस मुंबई पहुँचे ऐसे में आनंद से मिलने के लिए सोनम खुद को रोक नहीं पाई और उन्हें रिसीब करने खुद एरपोर्ट आ गई सोनम से मिलने के लिए आनंद भी काफी excited नजर आ रहे थे उनके चेहरे पर सोनम से मिलने की तरब साब दिखाई दे रही थी गाड़ी में बैठने के बाद सोनम कपूर और आनंद आहुजा के रोमेंटिक पल कैमरे में कैद हो गए दोनों एक दूसरे के प्यार में खोए थे एक दूसरे की तरफ देख रहे थे आपको बता दे कि दोनों की शादी आठ मई को मुंबई में हुई थी लेकिन काम में बीजी होने के कारण दोनों एक दूसरे को वक्त नहीं दे पाए हालाकि दोनों एक दूसरे को वक्त देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं जल्द ही सोनम कपूर और करना कपूर की वीरेदी वैडिंग फिरिलीस होने वाली है जिसके चलते सोनम फिल्म के प्रोमोशन में बीजी हो गई है इसके बाद वो कई और फिल्मों की शूटिंग की वज़ा से भी अभी कई और महीनों तक अपना हनीमून प्लान नहीं कर पाएगी इस वीडियो में फिलार के लिए बस इतना ही लेकिन बागी वीडियो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना